हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबके इस खास कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह अपने एस्ट्रो फ्रेंड के साथ देख रहे हैं आप। और आज भगवान श्री गणेश के द्वारा भगवान श्री गणेश के साथ क्या कुछ मिलेगा, क्या कुछ मिलने जा रहा है, ये एक देखने का विषय रहेगा, ये एक समझने का विषय रहेगा कि भगवान श्री गणेश आपको क्या देंगे। और इस विषय से अब हम पर्दा उठा देते हैं, गणपति से क्या शनिदेव का कुछ लिंक कनेक्ट करके और हम सब कुछ उस पे विशेष लाभ प्राप्त कर सकते हैं, ये जानना बहुत जरूरी है। आज का यही हमारा विषय रहेगा कि शनिवार के दिन जब भगवान श्री गणेश का पावन पर्व चल रहा है, गणपति महोत्सव चल रहा है, लगातार 10 दिन हम भगवान श्री गणेश के सानिध्य में प्राप्त करते हैं, बिताते हैं। आज तीसरा दिन हम बिताने जा रहे हैं, चतुर्थी से आज षष्ठी आ गया है। तो आज इस तीसरे दिन की विशेष पावन वेला पर भगवान श्री गणेश आप सबके जीवन में क्या विशेष शुभता अर्जित करवाएंगे। शनिदेव जो दंडाधिकारी हैं, आज उन्हें शांत कराया जाएगा। आज जो हम आपको उपाय बताएंगे उससे भगवान श्री गणेश की कृपा से शनि को शांत करने का एक नायाब मौका हम देंगे। कलकत्ता से देख रहे हैं आप इस समय अपना विशेष कार्यक्रम ज्योतिष दिशा, विशेष राशिफल सेगमेंट हम बताएंगे। पूरे दिन का हाल, राहु काल, गुलिक काल, क्या करना है आज हर राशि वाले के लिए, क्या नहीं करना है, पूरी जानकारी, भाग्य कितना आपके साथ रहेगा, इस सारी जानकारियां हम आपको देने जा रहे हैं। तो आइए बिना विलंब किए पहले बता देते हैं आज का पंचांग। भाद्रपद माह शुक्ल पक्ष षष्ठी तिथि, चंद्रमा वृश्चिक राशि में, नक्षत्र आज का अनुराधा रहेगा, जिसका स्वामी अनुराधा प्रथम चरण, जिसका स्वामी शनि है, तो आज की महादशा का स्वामी शनि रहेगा। दिन भी शनिवार है, तो जो अपने आप में एक विलक्षण संयोग बन गया है। योग आज का रहेगा विष्कंभ, तदनुसार दिनांक 15 सितंबर दिन शनिवार। शनिवार के दिन राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा। प्रातः काल नौ बजकर तीस मिनट से लेकर के नौ से लेकर साढ़े दस, माफ़ कीजिएगा, नौ बजे से दस बजकर तीस मिनट तक, थोड़ा सा कन्फ्यूज़न रहा। सुबह नौ बजे से लेकर दस बजकर तीस मिनट तक राहु काल का समय है। इस बीच कोई भी नया और शुभ काम ना करिएगा। और गुलिक काल का समय सुबह छः बजे से लेकर के सात बजकर तीस मिनट तक रहेगा। गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम कर सकते हैं, काम आपके बन जाते हैं। बिना विलंब किए फटाफट ग्रहों की स्थिति भी देख लिया जाए। सूर्य बुध सिंह राशि में, बृहस्पति शुक्र तुला राशि में, चंद्रमा वृश्चिक राशि में, शनि धनु राशि में, मंगल केतु मकर राशि में और राहु कर्क राशि में रहेंगे। इन्हीं ग्रहों पर आधारित पूरे दिन का हाल आप सबकी सबसे सटीक भविष्यवाणी क्या करें और क्या ना करें के साथ ये रहा आपके सामने। सबसे पहले मेष राशि। आज मेष वालों के लिए यात्रा में कुछ चोट चपेट की संभावना है, लिहाजा आज लंबी यात्रा अवॉइड करना है। आज हेल्थ इशू भी आपको परेशान कर सकता है। दोपहर बारह बजे के बाद की स्थिति बहुत सकारात्मक नहीं दिखाई दे रही है। खान पान पे विशेष सावधानी बरतनी है, बहुत एहतियात बरतना है। परिस्थितियां प्रतिकूल अचानक से हो सकती हैं। अगर आपकी राशि मेष है तो आज क्या करना चाहिए? आज कुछ नया करने के लिए कदम बढ़ाना चाहिए। क्या नहीं करना है? स्वास्थ्य के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत पचास। वृषभ राशि, आज आपका बड़बोलापन आपको ले डूबेगा। कुछ रिश्तों में आज मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। अगर आपकी राशि वृषभ है तो स्वास्थ्य पर विशेष सावधानी बरतिएगा। बाहर का भोजन अवॉइड करिएगा। कोई उधार मांगने आए तो देने से पहले सौ बार सोचिएगा। अगर आपकी राशि वृषभ है तो पिता के साथ आज तालमेल अच्छा बिठाने का प्रयास करिएगा। वृषभ वाले आज क्या करें? आज किसी पर चीखना बिल्कुल भी नहीं है। मन पर कंट्रोल, वाणी पर कंट्रोल रखना है। चीखना नहीं है, वाणी पर कंट्रोल रखना है। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत उनसठ। मिथुन राशि, आज मिथुन राशि वालों के लिए उठापटक भरा दिन रहेगा। सोच नहीं पाएंगे क्या करना है, समझ नहीं पाएंगे कैसे करना है। स्थितियां अचानक प्रतिकूल हो सकती हैं। अगर आपकी राशि मिथुन है तो आज किसी बड़े के साथ, कोई एक बड़ा आपके परिवार का सदस्य, उसके साथ कुछ वक्त बिताने का आज अवसर निकालिएगा। मिथुन राशि वालों के लिए दिन आज बहुत अनुकूल रहेगा। जब आप बड़ों के साथ समय बिताएंगे तो वो स्थिति आपके लिए बेहद सकारात्मक रहेगी। मिथुन वाले आज क्या करें?
नौकरी के लिए प्रयास लगातार करिएगा, आज भी करिएगा। क्या नहीं करना है? आज किसी को उधार देने से बचना होगा। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कर्क राशि, चंचलता आपकी शत्रु रहेगी आज। कई चीजें एक साथ पकड़ने की चाह में आज कुछ छूट जाएगा। रिश्तों के मामले में भी आज कुछ खटास की स्थिति बन, बन रही है। भाई बहन के साथ अच्छा वक्त बिताने का अवसर मिलेगा। पराक्रम और साहस की वृद्धि होगी। संयोग आज बेहद अच्छा रहेगा। अगर आपकी राशि कर्क है तो आज कुछ बड़ा भी किया जा सकता है। क्या विशेष करना होगा आज आपको? आज हल्दी का तिलक कर लीजिएगा। क्या आज नहीं करना है? प्रेम में धोखा देने के लिए विचार ना करिएगा। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत बासठ। सिंह राशि, अपने अपनों पर ही क्रोध करके आज स्थितियां और बिगाड़ सकते हैं। अगर आपकी राशि सिंह है तो स्वास्थ्य को आज सर्वोपरि रखिएगा। आज सिंह राशि वालों के लिए किसी बड़ी समस्या से मुक्ति का दिन तो था, लेकिन अचानक से रुक सा गया जैसे। अगर आपकी राशि सिंह है तो आज जमीन जायदाद की विशेष प्राप्ति हो सकती है। आज सिंह राशि वालों के लिए बहुत विलक्षण समय कहा जा सकता है। प्राप्ति आपके साथ आज जुड़ी रहेगी। रुके धन की भी आज प्राप्ति हो जाएगी। किसी के साथ मित्रता में मनमुटाव था तो उससे आज आप बचेंगे। क्या करना चाहिए? पहल अपनी तरफ से आज कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? कोई भी गुबार मन में मत रखिएगा। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत बावन। कन्या राशि, व्यापारिक विस्तार का समय है। दोस्ती यारी में आज कुछ कर गुजरने का समय है। रुके समस्त कार्यों को एक गति देने का समय है। नए व्यापार के विषय में विचार करने का समय है। जो कन्या राशि के बच्चे हैं आज शिक्षा में बेहतरीन करेंगे। आज पिता के साथ एक बार फिर से पैचअप होने की संभावना बन रही है। कन्या राशि वालों के लिए आज किसी पुरानी बात को याद करके दिल खुश हो जाएगा। आज एक बार फिर से किसी से मोहब्बत करने का मन कर सकता है। अब देखिए, हमारे ऊपर से निगाह हटे तो मोहब्बत के लिए किसी और गली की तलाश करिएगा।
नहीं तो सागर यहाँ बहता है। आइए गोते लगाइए। क्या करना चाहिए कन्या राशि वालों को? आज आंतरिक रूप से प्रसन्न रहना चाहिए। क्या नहीं करना है? मन की बात साझा ना करिएगा। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत पचास। तुला राशि, बहुत अलग तरह से आज अपने आप को खुश रखने का प्रयास करेंगे। रुके काम आज चल निकलेंगे। रिश्तेदारी में जो संबंधों को लेकर के एक उठापटक चल रही थी, आज वो सॉल्व हो जाएगी। कोई मित्र आज बेहद काम आएगा। नए वाहन की प्राप्ति के भी संकेत हैं। बाहर घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। परिवार संग क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे। अगर आपकी राशि तुला है तो आज क्या जरूर करें? आज एक नया प्रयास करिए, एक नई शुरुआत करिए। आज क्या नहीं करना है? आज बाहर का भोजन अवॉइड करिएगा। ब्राउन कलर शुभ, चौवन प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, आपको क्रोध आज बहुत आएगा। कुछ काम बारह बजे के बाद बिगड़ सकते हैं। आज वृश्चिक राशि वालों के लिए जमीन जायदाद के सौदे में कदम बढ़ा सकते हैं। सरकारी महकमे से आज कुछ लड़ाई झगड़े की संभावनाएं बन रही हैं। वृश्चिक राशि वालों के लिए अगर आपने कुछ सोचा था कि अब ऐसा कर लेंगे तो वैसा आज कर सकते हैं। क्या करना चाहिए आज आपको? एक नया प्रयास करिए। क्या नहीं करना है? आलस्य से बचना होगा। स्लेटी रंग शुभ, छाछठ प्रतिशत का भाग्य है। धनुराशि, कला और मनोरंजन क्षेत्र में आज कुछ विशेष ख्याति अर्जित करने जा रहे हैं। सामाजिक प्रतिष्ठा की वृद्धि होगी। यात्रा सुखद और आरामदायक रहेगी। बिछड़ा यार कोई आज करीब आएगा। ब्रेकअप भी आज हो सकता है। अगर आपकी राशि धनु है तो बहुत ऐसे अवसर जो प्राप्त हों जहां पर आप टेम्पर लूज कर रहे थे, वहां पर आज नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। अगर आपकी राशि धनु है तो आज अपने आप को प्रोसीड कर सकते हैं अलग-अलग क्षेत्रों में, नए-नए क्षेत्रों में। धनु राशि वालों के लिए आज क्या करना चाहिए? आज स्वास्थ्य से किसी भी रूप में मतलब ध्यान दीजिए आज स्वास्थ्य का हर तरह से, खान पान, रहन सहन, दवा दारू सब कुछ। क्या नहीं करना है? मन की बात पति पत्नी के बीच आज अवॉइड कर दीजिएगा, साझा ना करिएगा। हरा रंग शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, अपने आप को बहुत स्ट्रांग महसूस करेंगे आज। मकर राशि वालों के लिए पिता के साथ रिश्ते को मजबूत करने का दिन रहेगा। भाई बहन के बीच का विवाद भी आज खत्म हो जाएगा। अगर आपकी राशि मकर है तो चंचलता थोड़ी सी घातक हो सकती है। खास तौर पे दिल के मामलों में आज अपने आप को संयत रखें, शांत रखें। आज मकर राशि वाले जितने भी हमारे मित्र हैं, रुपए पैसे के लेन देन में और साइन करने में बहुत सावधानी बरतिएगा। खुद आज वाहन ना चलाएं तो बेहतर है। स्वास्थ्य में विशेष खर्च भी हो सकता है। क्या आज आपको विशेष करना है? आज बड़ों से सलाह जरूर लेना है। क्या नहीं करना है? बच्चों को इग्नोर कतई ना करिएगा। सफ़ेद रंग शुभ, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, आज आपस में बाएं दायां थोड़ा बहुत लड़ाई झगड़ा वाद विवाद की संभावना बन रही है। किसी बड़ी समस्या में आज उलझ सकते हैं। आज कोई मित्र धोखा दे सकता है। अगर आपकी राशि कुंभ है तो आज वाहन भी बहुत सावधानी से चलाइएगा। बाएं पांव में चोट आदि की संभावना बन रही है। किसी भी कीमत पे स्वास्थ्य से आज समझौता नहीं करना है और नौकरी के लिए प्रयास जरूर करना है। रुके धन की प्राप्ति के लिए आपको उसके लिए भी प्रयास करना पड़ेगा। शुभ रंग बताएंगे, लेकिन पहले ये जान लीजिए क्या करना चाहिए। आज एक नया प्रयास जरूर करिएगा। क्या नहीं करना है आज कुंभ राशि वालों को? आज अपनों पर गुस्सा ना करिएगा। शुभ रंग आसमानी, भाग्य प्रतिशत इकसठ। मीन राशि, सोचते सोचते कहीं पर आके ठहर जाएंगे। आज ठहरना नहीं है, सोच को इम्प्लीमेंट कर देना है। अगर आपकी राशि मीन है तो नौकरी पेशा में भी आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगर आपने विचार किया था बहुत पहले से कि आज कुछ यह विशेष कार्य करेंगे तो वो भी आप प्रोसीड कर सकते हैं। विशेष काम में आपको विशेष लाभ मिलने वाला है। आज मीन राशि वाले क्या विशेष करें? आज समय से निश्चितता के साथ, नियमितता के साथ दवाओं का सेवन जरूर करिएगा। क्या नहीं करना है? आज किसी भी काम के लिए इनकार मत करिएगा, करके रहिएगा। शुभ रंग ग्रे, भाग्य प्रतिशत छप्पन। तो गणपति बप्पा कैसे शनि देव को शांत कर सकते हैं? आपकी कुंडली में उपस्थित शनि का प्रभाव कैसे सकारात्मक कर सकते हैं, ये आज देखने वाली बात है। गणपति बप्पा से संबंधित एक विशेष प्रयोग हम आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन पहले आज का भाग्याक्षर।
मेष आ अक्षर, वृषभ रा, मिथुन या अक्षर, कर्क जा, सिंह घा अक्षर, कन्या छा, तुला छोटा ऊ अक्षर, वृश्चिक धा, धनु खा अक्षर, मीन धनु मकर बा, कुंभ शा अक्षर और मीन ला। कल किसी ने पूछा कि इसका पूरा प्रयोग बता दिया करिए। भैया पिछले हम दस साल से इसका प्रयोग ही बता रहे हैं। एक सादा कागज़ ले लिया करिए, उस पर लाल रंग की इंक से अपने चंद्र राशि के अनुसार प्राप्त अपना भाग्याक्षर लिखिए और उसको अपने सर माथे पे लगाइए और अपनी पॉकेट में रख करके एंजॉय करिए। आइए अब जान लेते हैं आज की सक्सेस की और उसके बाद गणपति स्पेशल। पहले आज की सक्सेस की। दाहिने हाथ की छोटी अंगुली में हल्का सा चीनी पानी घोल कर लगा लें और फिर अपने घर से प्रस्थान करें। बेहतरीन छोटा सा प्रयोग आप सबके लिए आज के दिन को महाशुभ करने में महाभूमिका निभाएगा। चलिए अब जानते हैं आज का दिव्य ब्रह्मास्त्र। गणपति से शांत कराएं शनि। शनि की स्थिति कुंडली में बहुत दाएं बायां होती है, कुंडली में बहुत उठापटक वाली होती है। ऐसे में शनि की स्थिति को शांत कैसे किया जाए, महज एक मिनट का ये दिव्य प्रयोग आपके सामने स्क्रीन पर। एक सुपारी ले लें, उस पर तीन जगह काजल लगाएं। हर काजल पर, सुपारी के जहां काजल लगा है उस पर आपको दूर्वा दूब घास से गंगा जल छिड़कना है और सामने रखकर गणपति द्वादश नामावली, भगवान श्री गणेश के बारह नाम जपना है। एक बार बरहो नाम को एक बार जप डालिए और फिर सुपारी को सात बार अपने सर से क्लॉकवाइज वारिए या किसी से करवा लीजिए और फिर ले जाकर भगवान श्री गणेश को अर्पित कर दीजिए। इतना सा काम करके जो विशेष लाभ आपको अर्जित होगा वो भगवान गणेश की कृपा मिलेगी और कल से शनि की शांति का आनंद उठाइए। इस प्रयोग को आप आज ही आज करेंगे तो विशेष लाभ मिलेगा। बाकी किसी भी शनिवार के दिन चतुर्थी पड़ जाए तो कर सकते हैं। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे। और हाँ, कल भुवनेश्वर मिलना ना भूलिएगा। और पंचशक्ति महानुष्ठान जानकारी आप लोग को मिल रही होगी, जो मेरा नया शोध है। फिलहाल हमें अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।
नमस्कार। माता पिता का दर्द एक ऐसा दर्द जो उनके बच्चे के अविवाहित होने पर या शादी योग्य होने पर भी शादी ना होने पर होता है। इस दर्द को आपका एस्ट्रो फ्रेंड दिल से महसूस करता है। तभी तो आप सबके लिए एक ऐसा मुहूर्त चुन करके लाया है जब आपके जीवन में प्रारब्ध के आधार पर प्राप्त अविवाहित योग को भी भंग किया जा सकता है। जानते हैं क्या है मुहूर्त? 19 नवंबर 2018, दिन सोमवार, तुलसी विवाह का दिन। आप सबका स्वागत करते हैं ऐसे सभी लोग, लड़के और लड़कियां जो विवाह के योग्य हो चुके हैं, सक्षम हैं और फिर भी शादी नहीं हो रही है। देर ना करिएगा, तुरंत कॉल करिए जो नंबर्स आपके सामने चल रहे हैं और अपना अपना रजिस्ट्रेशन करवाइए। धन्यवाद। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।